हेलो एवरीवन, देखिए अब नेक्स्ट टॉपिक करते हैं हम, centre of mass of a rigid body. Rigid body मैंने आपको बता दिया था। Rigid body क्या होती है, जिसमें जो System of Particles पड़े होते हैं, मतलब जो ये पार्टिकल्स पड़े होते हैं, इनका जो डिस्टेंस होता है वो फिक्स रहता है, कोई एक्सटर्नल फोर्स की वजह से भी ये अपने डिस्टेंस में कुछ भी चेंज नहीं करते, तो वो Rigid body होती है, मैंने आपको बताया, ठीक है। और मैंने आपको कुछ फॉर्मूले भी बताए थे सेंटर ऑफ मास निकालने के, जिसमें हमने बात करी थी अगर हमारे पास डिस्क्रीट मासेस हैं, Rigid body नहीं है, क्या है, डिस्क्रीट मासेस। डिस्क्रीट मासेस क्या होते हैं, जो अलग अलग पड़े हैं। जैसे मान लो यहाँ पर ये वन के जी का है, ये वाला टू के जी का पड़ा है इधर, और इधर ये थ्री के जी का है, और ये फोर के जी का है, इस तरीके से हम कहते थे ये वाला, ठीक है ना। तो ये होते थे डिस्क्रीट मासेस, अलग अलग हमारे पास कुछ नंबर ऑफ मासेस होते, तो हम उनके लिए फॉर्मूला हमने ये बनाया था, ठीक है। एक होता है कॉन्टिन्यूस मासेस। कॉन्टिन्यूस मासेस में किस में आता है आपके पास, Rigid body में आते हैं। कॉन्टिन्यूस मासेस किस में आते हैं, Rigid body में, जिसमें क्या होते हैं, बहुत सारे मासेस हम कंसीडर करते हैं। मतलब कॉन्टिन्यूस मासेस मतलब किस तरीके से, जैसे मान लो ये एक रोड है, ठीक है, रोड है एक यूनिफॉर्म, इसमें देखो ये नंबर ऑफ जो है यहाँ पर क्या पड़े हुए हैं इसके अंदर आपके पास मासेस हैं, लेकिन ये कैसे हैं, कॉन्टिन्यूस हैं। कॉन्टिन्यूस मतलब हर जगह फैले हुए हैं। जैसे यहाँ पर तो ये अलग अलग जगह पे थे ना, लेकिन यहाँ पर ये क्या है, पूरी इस रोड में हर जगह मास ही मास है, समझ रहे हो बात। तो यानी कि ये कॉन्टिन्यूटी में है मास, यहाँ पर ये डिस्क्रीट में था। तो डिस्क्रीट के लिए हमने कहानी क्या की थी कि जो पोजीशन होती है सेंटर ऑफ मास की, उसके लिए हमने फॉर्मूला बनाया था M one R one plus में M two R two up to M N R N. अगर एन नंबर ऑफ मासेज हैं उसमें हम थ्री भी ले सकते हैं, फोर भी ले सकते हैं, फाइव भी ले सकते हैं, जितना मर्जी, ठीक है। अपॉन में M one plus F two up to M N, और इसको फिर हमने समेशन में किया था M I R I upon में समेशन ऑफ एम आई, और इसमें जो आई की वैल्यू है ये हमारी कहाँ से चलती है, वन से लेके एन तक चलती है। यहाँ पर भी आई की वैल्यू जो है वन से एन तक, तभी तो यहाँ देखो वन वन पुट करेंगे, फिर टू टू, फिर थ्री थ्री, फिर अप टू एन एन, समझ रहे हो। मतलब अगर दस है तो एम एन आर एन, इस तरीके से हमने ये किया था। याद आया कुछ बताओ, ठीक है। तो ये सब थी कहानी किसके लिए, हमारे पास डिस्क्रीट मासेस के लिए थी, ठीक है। जैसे हमने ये तो आरसीएम के लिए बात की, अगर कोऑर्डिनेट सिस्टम में है हमारे पास तो हम एक्स कोऑर्डिनेट अगर हमें निकालना है, सेंटर ऑफ मास का एक्स कोऑर्डिनेट निकालना है, तो हम यहाँ पर क्या कर देते थे, आर की जगह एक्स लिख देते थे, ठीक है। तो यहाँ पर X one X two X N आ जाएगा, नीचे सेम वही सब रहेगा, ठीक है। इसको भी हमने समेशन में लिख दिया था M I X I up to में अपॉन में summation of M I. Summation भी क्या होता है, एक तरह से जोड़ना, इन सभी का ही जोड़ है, जिसमें हम लूप चला देते हैं, एक तरह से लिमिट चला देते हैं कि ये क्या चल रही है, आई इक्वल टू वन से यहाँ पर भी किसमें चल रही है, ये एन तक, और यहाँ पर भी आई इक्वल टू में वन से लेके एन तक चल रहा है, ठीक है। तो जितना एन होगा उतना चल जाएगा। मान लो हमारे पास एन है फाइव, तो ये चलेगा M one X one plus में एम टू एक्स टू प्लस में एम थ्री एक्स थ्री प्लस में एम फोर एक्स फोर प्लस में M five X five upon में M one plus M two plus M three plus M four plus M five, five तक चलेगा, ठीक है। ये बात आपको पता है। ये तो बात थी डिस्क्रीट मासेस के लिए, ये हमें बात नहीं करनी यहाँ पर, हमें बात करनी है centre of mass of a rigid body. Rigid body के लिए अब क्या फॉर्मूला बन जाएगा नया, Rigid body में क्या होता है, हमारे पास कॉन्टिन्यूस मास होता है। जैसे मैंने आपको बताया कि ये एक क्या है, एक रोड है मान लो, तो इसमें क्या है, मास जो है कॉन्टिन्यूस है, फैला हुआ है सब जगह मास, ठीक है ना। कोई भी ऐसी नहीं है कि यहाँ है, यहाँ है, यहाँ है, यहाँ है, ऐसा नहीं है, पूरी जगह यूनिफॉर्मली क्या है, डिस्ट्रीब्यूटेड है मास। तो इसमें हम क्या कंसीडर करें कि मान लो अगर ये पूरा का पूरा हमारे पास एल लेंथ है इसकी, ठीक है, और इसका जो मास है वो कितना है, एम है मान लो, ठीक। तो हम क्या करें, इसको अगर स्मॉल पार्ट्स में इसको तोड़ दें इस तरीके से, ठीक है, कितने नंबर ऑफ जो है हम पार्ट्स इसके कर सकते हैं, इन्फानाइट कर सकते हैं। ये तो मैंने कर दिए इतने, आप क्या पता और ज़्यादा कर दो, है ना, इस तरीके से और ज़्यादा कर सकते हो, समझ रहे हो बात को। तो इसमें क्या है, जो मास हमने इसमें ब्रेकअप किया है उसका, हमने कहा ये स्मॉल मास है, क्या है, डीएम। लेकिन ये डीएम जो मास है, अब ये नहीं हमें पता कि ये कितने हो सकते हैं, ये तो आप और छोटे भी ले सकते हो, तो बहुत सारे बन सकते हैं। तो मतलब क्या है, जिसमें जो नंबर ऑफ मासेज हैं ये क्या है, इन्फिनाइट हो जाए, इन्फिनाइट हो जाए तब क्या होता है हमारे पास, यानी कि कॉन्टिन्यूस मास हो जहाँ पर, तो ये जो समेशन था ना, जो डिस्क्रीट में समेशन था, ये किस में चेंज होता है, इंटीग्रेशन में चेंज होता है। तो यहाँ पर जो फॉर्मूला बनता है हमारे पास इसके लिए, वो क्या बनता है, इंटीग्रेशन में। अब इस एम आई की जगह क्या आ जाएगा, देखो समेशन की जगह क्या आ गई, इंटीग्रेशन आ गई। इंटीग्रेशन भी क्या होता है, सभी का सम जोड़ना, लेकिन ये किसके होता है, इन्फानाइट अगर टर्म्स हो तो इन्फानाइट डीएम है यहाँ पर। तो यहाँ एम आई था, यहाँ पर मास क्या लेंगे हम, डीएम लेंगे, क्योंकि कितने सारे डीएम है उन सबको जोड़ना है डीएम, ठीक है। और यहाँ आर आई है, तो यहाँ पर हम इसका क्या करेंगे, अगर मान लो ये हमारे पास एक्स एक्स वाई एक्सिस और ये एक्स एक्सिस है इस तरीके से, तो इसकी दूरी यहाँ पर एक्स के साथ कितनी है, या हम बात करें अगर सिंपल आर सी एम की अभी, तो मान लो ये आर कितना है इसका, तो यहाँ पर सिंपल आर आ जाएगा, समझ रहे हो, समझ रहे हो इतनी बात। और नीचे क्या आ जाएगा हमारे पास, ये एम आई था हमारे पास, और ये समेशन इंटीग्रेशन में चेंज होगा, और ये एम आई किस में चेंज हो जाएगा, डी एम स्मॉल मास में चेंज हो जाएगा। क्या इतनी बात क्लियर है। अभी इसकी लिमिट हम देखेंगे किस तरीके से पुट करते हैं। अभी हम जब ये ड्राइव करेंगे ना कि यूनिफॉर्म थिन रोड का बताओ सेंटर ऑफ मास कहाँ होगा, तो ये हमें ड्राइव भी करना है, हमारे सिलेबस में है, तो ये हम करेंगे अभी, तो वहाँ पर आपको पता चलेगा कि लिमिट कैसे लगानी है, ठीक है। अगर हम इसी की अगर हम बात करें, अगर ये x C M x coordinate हमें निकालना है, तो मान लो ये हमने वाई एक्सिस बनाया, ये वाला एक्स एक्सिस बनाया, तो इसकी एक्स से कुछ दूरी होगी, ये वाली कुछ भी दूरी है, मान लो हमने कहा ये स्मॉल एल है दूरी, ठीक है, क्लियर है इतनी बात या नहीं, ठीक है। तो हम इसको लिख सकते हैं कि जैसे एल ना लो, इसमें स्मॉल एल ना लो अभी अभी समझने के लिए कि इसका एक्स कोऑर्डिनेट होगा ना, तो ये एक्स है, मान लो ये एक्स दूरी पे है इतना, ये वाला पार्ट इस तरीके से समझ लो, क्लियर है इतनी बात बताओ। तो ये क्या हो गया हमारे पास, इसका कोऑर्डिनेट हो गया एक्स का। तो हम इसकी दूरी में अब आर में हम क्या लिख सकते हैं, एक्स लिख सकते हैं, डी एम और एक्स और ये डी एम। तो एक्स क्या है ये बताओ जल्दी से, जो हमने कंसीडर किया है इसके सेंटर ऑफ मास की दूरी है। क्लियर है इतनी बात या नहीं बताओ, क्लियर है कहानी। जो हमने कंसीडर किया है इसके सेंटर ऑफ मास की दूरी है किससे, हमारी ओरिजिन से, ठीक है, वो एक्स है यहाँ पर। बताओ इसमें कोई दिक्कत तो।
क्लियर कट आपको ये कहानी समझ में आनी चाहिए कि Rigid body के लिए जब हम बात करते हैं सेंटर ऑफ मास की, तो ये जो समेशन वाली कहानियाँ थी ये सारी, ये सब किस में चेंज हो गई, इंटीग्रेशन में चेंज हो गई। तो ये फॉर्मूला हमारे पास ये बना। क्लियर है। अभी हम इसको ड्राइव भी करेंगे यहाँ पर, तब आपके सामने क्लियर हो जाएगी सारी कहानी। अभी यहाँ पर क्या है, देखो centre of mass of the different shape objects, तो डिफरेंट डिफरेंट शेप के ऑब्जेक्ट्स हैं, उनका सेंटर ऑफ मास की बात करेंगे यहाँ पर। Rigid body ही है ये भी, ठीक है। तो जैसे लॉन्ग Thin रोड है, इसके बारे में हम लिखेंगे अभी यहाँ पर, सर्कुलर डिस्क, रिंग, स्फीयर, ये सब बातें हैं, ये सब अभी करेंगे हम। सबसे पहले मैं इसमें आपके पास जो सिलेबस में है हमारे पास, देखो ये चीज़ पता चल गई centre of mass of rigid body का फॉर्मूला क्या बना। उसके बाद जो सिलेबस में है हमारे पास वो क्या है कि यूनिफॉर्म Thin रोड के लिए ड्राइव भी करो, बाकी तो ये सब भी है लेकिन इनकी ड्राइव नहीं करना, इनका बस हमें याद रखना है कि कहाँ पर होता है, वो भी मैं आपको ट्रिक बताऊंगा कि कैसे याद रखना है इनका, ठीक है। लेकिन सबसे पहले हम यहाँ पर ड्राइव करते हैं कि यूनिफॉर्म Thin रोड के लिए सेंटर ऑफ मास क्या होगा, ठीक है। अभी कई बच्चे ये कहेंगे कि मान लो एक ये यूनिफॉर्म Thin रोड है, Thin रोड है, ठीक है, इसको हम बना रहे हैं थोड़ी सी थिकनेस में ताकि आपको लगे कि ये रोड है, लेकिन है कैसी, ये थिन है, ये बात याद रखना, ठीक है। अब आप कहोगे इसकी लेंथ कितनी है, मान लीजिए ये जो है कैपिटल एल लेंथ है इसकी और मास है इसका एम। तो आप सिंपली इसमें ये बोल सकते हो कि यूनिफॉर्म है, ठीक है, तो हमें पता है यूनिफॉर्म कोई भी चीज़ है तो उनमें क्या करते हैं हम, उनके सेंटर कैसे बनता है, उनका ज्योमेट्रिक सेंटर बन जाता है। तो यानी कि mid point of this rod वो क्या बन जाएगा हमारे पास इसका, जल्दी से आओ, सेंटर ऑफ मास। तो अगर ये पूरी एल है तो एल बाई टू पे इसका क्या होगा, सेंटर ऑफ मास होगा। क्लियर है ना, ऐसी समझ सकते हो ना आप इस चीज़ को। जैसे मान लो ये इसका एक्स वाई एक्सिस है और ये यहाँ पर ये इसका एक्स एक्सिस है, ठीक है, ये एक्स एक्सिस में ही पड़ी हुई है, वाई में नहीं है। ये जो थिकनेस दिखाई है सिर्फ आपको दिखाने के लिए, वैसे ये Thin रोड है बिल्कुल, तो वाई में इसका कुछ नहीं है, सिर्फ एक्स में पड़ी है ये, ठीक है। तो आप खुद सोचो जब इसका सेंटर ऑफ मास हम निकाल लेंगे तो वाई में तो हमने कहा कुछ है ही नहीं है, तो वाई में तो जीरो हो गया इसका कोऑर्डिनेट, क्लियर। और जो एक्स में होगा, एक्स में क्या होगा, अगर ये पूरी लेंथ एल है तो ओरिजिन से ये कितनी हो गई, एल बाई टू हो गई। क्या इतनी बात क्लियर है? तो ये तो हम सिंपली ऐसे भी निकाल सकते हैं, लेकिन इसको ड्राइव करना है, समझ रहे हो। देखो यूनिफॉर्म Thin रोड है तो इसमें कोई वो नहीं था, अगर हम कहते हैं ना ऐसे पड़ी है यूनिफॉर्म Thin रोड है, Thin रोड ऐसे बना दी हमने, ठीक है, ये इसका वाई एक्सिस और ये इसका एक्स एक्सिस, इस तरीके से आप समझो। कईयों को लग रहा होगा कि वाई में भी तो गया ये वाई का जीरो क्यों ले लिया, अब ऐसे समझ लो, यहाँ पड़ी है ये रोड एल लेंथ है जिसकी, क्लियर है। अब हमें पता है इसका मिड पॉइंट में क्या होगा, इसका सेंटर ऑफ मास होगा, तो ऑब्वियस ही बात है ये इसका कोऑर्डिनेट क्या बना एल बाई टू, और वाई के लिए क्या बना जीरो, तो L by two comma zero पे क्या इसका सेंटर ऑफ मास है। क्लियर है, इतनी बात समझ रहे हो ना। ये दिक्कत तो नहीं आ रही कि वाई का जीरो क्यों लिया, ये यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ हमने क्या किया है थिकनेस दिखाने के लिए आपको कि लगे कि ये क्या है, एक रोड है, इसलिए ऐसा बनाया, नहीं तो ये है थिन जैसे यहाँ पर पड़ी हुई है। अब इसको ड्राइव करते हैं। देखो हमने क्या किया है, कंसीडर कर लिया कि uniform rod of length L है जिसका मास एम है कैपिटल, क्लियर। और लेट करना है हमें D L be the small length of the small mass D M. मतलब क्या है, जैसे मान लो मैं यहाँ पर ये पार्ट इसका थोड़ा सा ले लेता हूँ जिसको हम बोलते हैं एलिमेंट, क्लियर है। इस रोड का ये एक स्मॉल एलिमेंट ले लिया हमने जिसकी जो लेंथ है इस स्मॉल की वो कितनी है, मान लो डी एल है, और मास कितना है इसका डी एम है, मास कितना है इसका डी एम है। क्लियर है इतनी बात बताओ।
डी एम मास है इतने पार्ट का और लेंथ कितनी है, डी एल है। और ये अपने ओरिजिन से कितनी दूरी पे है, मान लो ये वाली, ये वाली दूरी मान लो, या ये इतनी जो है लेंथ कितनी है इसकी, यहाँ से यहाँ तक की जो इसकी रोड की लेंथ है वो क्या है, मान लो स्मॉल एल है। क्लियर है इतनी बात, स्मॉल एल है और ये क्या ले लिया हमने, डी एल ले लिया, ठीक है। आप इसको यहाँ एक्स भी ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। अगर यहाँ पर एक्स लोगे, कहीं बुक्स में ये दूरी एक्स दी हुई है तो आप इसको क्या लोगे फिर डी एक्स लोगे, समझ रहे हो इतनी बात। अगर ये एक्स दूरी ली है तो ये वाला पार्ट भी इसका क्या होगा, डी एक्स होगा। ये चीज़ आपको याद रखनी है। अब मैंने इसमें ये वाला स्मॉल एल लिया है तो ये वाला क्या ले लिया मैंने, डी एल ले लिया। क्लियर है। और वैसे भी थोड़ा आसानी भी रहेगी कि स्मॉल लेंथ है डी एल और यहाँ से यहाँ इसकी दूरी हमने क्या मान ली है, एल मान ली है। क्या इतनी बात क्लियर है या नहीं है बताओ, कोई दिक्कत इसमें? अब हमें ये कहानी पता चल गई, ठीक है। अब हमें पता है जो हमारा सेंटर ऑफ मास निकलेगा वो एक्स एक्सिस पे निकलेगा, बिकॉज हमने ये कंसीडर किस पे किया है, एक्स एक्सिस पे कंसीडर किया है ये रोड। और जिस जो थिन है, थिन की वजह से वाई में कुछ नहीं है इसका, ये बात याद रखना, जैसे यहाँ मैंने आपको बताया, ठीक है। तो वो भी हम प्रूव करेंगे कि वो जीरो होगा, ठीक है। तो एक्स एक्सिस पे है ये, इतनी बात क्लियर हो गई है। और एक्स एक्सिस में अगर हमारे पास है ये तो सेंटर ऑफ मास भी एक्स एक्सिस का ही निकलेगा, तो हम ये एक्स सी एम वाला फॉर्मूला लगाएंगे जो कि है हमारे पास क्या, डी एम एक्स इंटीग्रेशन है ये साथ में, और इंटीग्रेशन नीचे क्या है, डी एम है, ये वाला फॉर्मूला लगने वाला है, ठीक है। अब देखो सारी कहानी क्या है, इस डी एम की वैल्यू हमें यहाँ पर निकालनी है, तो हम कैसे निकाल सकते हैं। देखो डी एम की वैल्यू कैसे निकलेगी, देखो हम यहाँ लिखते हैं L length of road has mass, कितना है उसका मास, पूरी एल लेंथ की जो रोड है उसका मास एम है। तो अगर लेंथ हमारे पास वन हो, नॉर्मली हम जैसे करते हैं, वन लेंथ के लिए क्या हो जाएगा, एम बाई एल हो जाएगा। और कितनी लेंथ के लिए चाहिए हमें मास, डी एल के लिए चाहिए। तो डी एल लेंथ के लिए जब हमें मास चाहिए that is a D M, वो कितना आएगा, देखो एम बाई एल इंटू में डी एल। क्या इतनी बात क्लियर है? तो यहाँ से हमारे पास डी एम की वैल्यू क्या आई है, एम बाई एल और डी एल। क्या इतनी बात क्लियर है? तो ये डी एम की वैल्यू हम यहाँ पुट करेंगे, ठीक है, क्लियर है। अब देखो एक तो ये तरीका था कि हम डी एम की वैल्यू निकालें, एक दूसरा भी होता है वो भी आपको पता होना चाहिए। एक होती है आपके पास लीनियर मास डेंसिटी होती है, लीनियर मास डेंसिटी, जिसका फॉर्मूला क्या होता है, मास अपॉन में लेंथ होती है, ठीक है। तो लीनियर मास डेंसिटी हम म्यू से लिखते हैं। मास हमारे पास अगर हम इस पूरी लेंथ, पूरी रोड की बात करें तो एम है और लेंथ कितनी है, एल है। क्या इतनी बात क्लियर है या नहीं है? ठीक है, ये फिक्स ही रहती है जो लीनियर मास डेंसिटी है, चाहे इतने पार्ट के लिए हो चाहे पूरे पार्ट के लिए हो, डेंसिटी सेम ही रहेगी, बिकॉज यूनिफॉर्म है तो हर जगह डेंसिटी सेम ही है। क्लियर है। अब जब हम स्मॉल मास की हम बात करते हैं उसके अंदर हम कैसे निकाल लेंगे, देखो अब हमें पता है यहाँ से अगर हम देखें इस वाले फॉर्मूले से तो मास इधर ही रहने दो, और ये जो लीनियर मास डेंसिटी है जिसको मैंने म्यू लिखा, और ये लेंथ इधर जाके क्या हो गई है, मल्टीप्लाई हो गई है लेंथ इस तरीके से, ठीक है। अब देखो यहाँ पे क्या होगा, डीएम मास के लिए हमें निकालना है, ठीक है, डीएम मास निकालना है, और लेंथ डीएम मास के लिए लेंथ कितनी है, डीएल है, और म्यू यही रहेगा, एम बाई एल ही रहेगा।
तो देख लो यहाँ से भी जो डी एम है हमारे पास ये आ गया, ठीक है। या तो इस मेथड से कर लो या फिर इस फॉर्मूले से आप कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब देखो, अब यहाँ पर हम पुट करते हैं, देखो यहाँ पर एक्स सी एम इंटीग्रेशन करनी है हमें, देखो डी एम, डी एम की वैल्यू क्या है हमारे पास यहाँ एम बाई एल इंटू में डी एल और साथ में क्या है यहाँ पर ये एक्स है, और नीचे भी इंटीग्रेशन लगेगी डी एम की, that is M by L and D L. अब देखो यहाँ पर आपको पता है ये एम बाई एल तो बाहर जाएगा, यहाँ से एम बाई एल बाहर, इंटीग्रेशन किसकी हो रही है सिर्फ यहाँ पर अगर आप देखें, और यहाँ पर ये देखो एक्स की जगह भी ना ये वाला एक्स क्या था, डी एम की दूरी, एक्स कोऑर्डिनेट था, तो एक्स कोऑर्डिनेट यहाँ मैंने एल लिया है, तो यहाँ पर क्या ले लो आप, एल ले लो। समझ रहे हो मैं बार बार कह रहा हूँ, अगर आप इसको एक्स लेते इतने पार्ट को यहाँ पर, तो फिर ये डी एक्स लेते, उससे भी हो जाता, ठीक है। हमने यहाँ पर क्या लिया है, एल लिया है, तो ये डी एल लिया है, तो यहाँ पर ये जो एक्स कोऑर्डिनेट होगा इसका वो यानी कि यहाँ से इसकी दूरी कितनी है, एल है, तो ऑब्वियस बात है एल होगा यहाँ पर, ठीक है। अब देखो यहाँ पर हमारे पास क्या बचा, ये एल डी एल बचा, क्या बचा, एल डी एल, और नीचे भी ऐसे ही करेंगे, देखो एम एल और इंटीग्रेशन बची डी एल। देखो एम और एल तो कांस्टेंट है ना, इसलिए इसकी इंटीग्रेट नहीं कर रहे, तो पूरा पूरा ही है, ठीक है ना। अब यहाँ एल डी एल, अब देखो लिमिट कैसे चलती है, देखो खुद सोचो आप, ये लेंथ टोटल कितनी है, एल है, इस टोटल लेंथ को हमें जोड़ना है, ठीक है ना। अब यहाँ D L L D L है, ये स्मॉल एल है और ये फिर डी एल है, स्मॉल पार्ट की जो लेंथ है डी एल है। क्लियर है इतनी बात, बताओ। तो इसको हम कैसे करेंगे, इसमें हम लिमिट पुट करेंगे जीरो से लेके कैपिटल एल, क्योंकि पूरी रोड तो यही है हमारी। नीचे भी ऐसे करेंगे जीरो से कैपिटल एल। अब देखो बिल्कुल ही सिंपल है, देखो M by L as it is, integration L की क्या होती है जल्दी से बताओ, एल स्क्वायर बाय टू होती है, और लिमिट पुट हो जाएगी ये जीरो से एल कैपिटल वाला, ठीक है, याद रखना कैपिटल और स्मॉल वाली कहानी। नीचे क्या है, एम बाई एल है, डी एल की इंटीग्रेशन क्या हो जाएगी जल्दी से बताओ, एल, और ये स्मॉल का ध्यान रखना क्योंकि डी एल है और यहाँ पर एल स्मॉल है तो स्मॉल एल, और ये क्या है जीरो से कैपिटल एल लिमिट है इसकी। अब देखो इंटीग्रेशन जिनको नहीं पता, देखो एक्स डी एक्स होता तो हम कैसे करते थे, पावर वन है एक बढ़ा देते थे पावर, और जो यहाँ पर होता था वही यहाँ पर आता था, क्लियर है। अब अगर इंटीग्रेशन ऑफ डी एक्स होता तो इंटीग्रेशन ऑफ डी एक्स आपको पता है सिंपली क्या होता है, एक्स। वो क्यों होता है, क्योंकि ये वन डी एक्स होता है, तो वन की इंटीग्रेशन क्या होगी, एक्स होगी। अब यहाँ पर ये सब टर्म किस में आ गई, एल डी एल और यहाँ डी एल, तो डी एल की एल हो गई और एल डी एल की एल स्क्वायर बाय टू हो गई। क्या इतनी बात क्लियर है बताओ, समझ में आ रही है बात, सिंपल सी बातें, ठीक है। अब देखो यहाँ पर अगर हम कहानी को समझें तो देखो ये एम बाई एल और ये वाला एम बाई एल, ये तो एम इससे कैंसिल हो गया और ये वाला एल इससे कैंसिल हो गया, ठीक है। यहाँ पर क्या बचा आप देखो, अगर आप देखेंगे यहाँ पर, यहाँ पर देखो ये लिमिट पुट करो, कैपिटल एल आ जाएगा, एल स्क्वायर बाई टू है, ठीक है, माइनस में upper limit minus lower limit, तो लोअर लिमिट पुट करो एल में जीरो है तो ये जीरो आ जाएगा अपॉन में, यहाँ पर देखो अपर लिमिट एल पुट कर दी हमने स्मॉल एल में तो कैपिटल एल आ गया और minus lower limit is zero, ये आ गया।
क्लियर है। अब देखो यहाँ से अगर आप कहानी को समझोगे, ये आ रहा है एल स्क्वायर बाई टू और नीचे क्या है एल, इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ L square by two into में वन बाई एल, बिकॉज यहाँ पर ऐसे कर देते हैं हम तो ये वन बाई एल आ जाता है, एल से ये एल कट गया, तो देखो ये कितना आ गया एल बाई टू आ गया। एक्स सी एम कितना आ रहा है हमारे पास, यहाँ से देखो एल बाई टू आ गया। क्या इतनी बात क्लियर है। अब ऐसे ही अगर हम वाई कोऑर्डिनेट निकाल लें इसका वाई, तो देखो क्या हो जाएगा, यहाँ फॉर्मूला क्या बनेगा डी एम, और यहाँ पर ये वाई की दूरी हो जाएगी और नीचे डी एम रहेगा। अब जब यहाँ वाई की दूरी है तो वाई की वैल्यू आप क्या पुट करोगे, जीरो। देखो इस तरीके से D M Y integration of D M. अब वाई तो कुछ है ही नहीं, हम तो क्या बोल रहे हैं ये थिन है, थिन है तो इसका मतलब क्या है, ये वाई में है ही नहीं, एक्स एक्सिस पे ही पड़ी हुई है, तो वाई की दूरी कुछ है ही नहीं, तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे इसमें डी एम और वाई की वैल्यू कितनी है जीरो और ये डी एम, तो ये कितना आ गया जीरो ही आ गया, जीरो से मल्टीप्लाई हो रहा है, ऊपर जीरो है चाहे नीचे कुछ भी हो तो जीरो ही आएगा। तो वाई सी एम भी कितना आ गया हमारे पास, ये जीरो आ गया। क्या इतनी बात क्लियर है या नहीं है। तो centre of mass of uniform thin rod हमारे पास क्या आया, एल बाई टू कॉमा में जीरो आ गया। क्या इतनी बात समझ में आया या नहीं बताओ। इस तरीके से हमने ये ड्राइव किया है, क्लियर है। अब जैसे मैं ये कह रहा था आपको कि मान लो यहाँ ये एक्स ले लेते और ये डी एक्स ले लेते, तब क्या होती यहाँ पर कहानी क्या हो जाती, देखो वैसे समझ लो सिंपल, देखो यहाँ पर क्या आता एक्स आता, यहाँ डी एक्स आता, क्लियर है। यहाँ भी क्या रहता हमारे पास डी एक्स ही रहता, तो कुछ नहीं था, सिंपल ही था। देखो यहाँ एक्स डी एक्स अगर होता, यहाँ पर देखो यहाँ एक्स आ जाता, यहाँ डी एक्स आ जाता, तो यहाँ पर क्या आ जाता, अब एक्स डी एक्स की इंटीग्रेशन क्या आ जाती है, x square by two, x square by two की लिमिट पुट कर देते हैं आप जीरो से एल, ठीक है। नीचे क्या होता है यहाँ डी एक्स होता, समझ रहे हो, एम बाई एल तो एम बाई एल से कट गया, यहाँ डी एक्स की इंटीग्रेशन होती है वो क्या होती है एक्स, तो एक्स की भी लिमिट क्या आ जाती है आपके पास जीरो से एल आ जाती, तो सेम ना हो जाता है। ये देखो इधर से भी क्या आ जाता है L square by two minus zero, और यहाँ से भी क्या आ जाता है एल माइनस में जीरो, तो यही कहानी आ जाती है, एल से एक एल कट जाता तो क्या बचता हमारे पास एल बाई टू बचता। बताओ समझ में आया? तो कोई दिक्कत नहीं है, कहीं बुक्स वगैरह में या आपने देखा होगा कहीं और भी school में अपने, तो यहाँ पर इसको एक्स ही लिया हुआ है इतने पार्ट को, और फिर इसको डी एक्स लिखा हुआ है, तो आपकी इच्छा है आपने कैसे करना है, मैंने आपको बता दिया दोनों तरीके से, ठीक है। तो ये सिलेबस में था आपके centre of mass of a uniform thin rod की derrivation सिलेबस में आपके, तो ये मैंने आपको बताई, क्लियर है। अब बात करते हैं देखो इधर कि centre of mass of different shape objects की हम बात करेंगे अगर, तो लॉन्ग थिन रोड की तो आपको पता चली गई है क्या होगी, मिड पॉइंट होगी, क्या होगी, मिड पॉइंट होगी, ठीक है। अब सर्कुलर डिस्क है, सर्कुलर डिस्क का मतलब क्या है, देखो सर्कुलर डिस्क ये है, लेकिन डिस्क कैसी होती है, ये सब पार्ट ये इस तरीके से होगा, ठीक है, टू डी में होगा, लेकिन ये सारा पार्ट, आप डिस्क तो देखिए सी डी वगैरह वो वाली कहानी है, ठीक है। तो इसमें क्या होगा, इसका ज्योमेट्रिक सेंटर कहाँ होगा, यहीं पर ही होगा, ठीक है, बिल्कुल इसके सेंटर में। और बात करें अगर हम सर्कुलर रिंग, सर्कुलर रिंग क्या है, अब देखो सर्कल एक तरह से एक, ठीक है ना, एक सर्कल, उसका भी सेंटर ऑफ मास कहाँ होगा, उसके सेंटर पे होगा। लेकिन डिस्क और रिंग में आपको क्या फर्क समझना है, रिंग एक सर्कल है, डिस्क क्या है एक आपके पास ये फिल्ड up है सर्कल पूरा का पूरा, समझ रहे हो इतनी बात, या हम इसको बोल सकते हैं एक सॉलिड रिंग है, ऐसे कुछ बोल सकते हैं, ठीक।
तो इसका ज्योमेट्रिक सेंटर ही होता है। अगर स्फीयर की हम बात करें, स्फीयर की अगर हम बात करें, देखो स्फीयर एक तरह से हम बात करें फुटबॉल है जैसे, ठीक है, तो ये फुटबॉल कैसी है, होलो, कैसी है जी, होलो स्फीयर है। होलो स्फीयर का भी क्या होगा, ज्योमेट्रिक सेंटर इसका सेंटर होगा, ठीक है। सॉलिड स्फीयर हो, सॉलिड स्फीयर जैसे एक लेदर की बॉल होगी, ठीक है, एक लेदर की बॉल है लेकिन ये पूरी की पूरी अंदर से फील्ड अप है, उसका Centre of Mass भी कहाँ होगा, उसका ज्योमेट्रिक सेंटर पे होगा। ये तो सिंपल सी कहानी है, ठीक है। ट्रायंगुलर लैमिना, ट्रायंगुलर लैमिना की अगर हम बात करें, ट्रायंगुलर लैमिना क्या होता है, एक ट्रायंगुलर प्लेट है, प्लेट है ट्रायंगल शेप में, तो उसका कहाँ होगा, उसके भी ज्योमेट्रिक सेंटर पे होगा, लेकिन इसका ज्योमेट्रिक सेंटर कहाँ होता है, जब आप देखते हैं इनके मीडियंस को, ये मीडियन इधर डाल ली, एक मीडियन इधर डाल ली और एक मीडियन ये इधर डाल ली, तो इनका जो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन होता है यहाँ पर इसका क्या आता है, Centre of Mass होता है, जो कि इसके बेस से कितना होता है, एच बाई थ्री, because ये वाली हाइट है तो बेस से एच बाई थ्री क्या होता है, ये बेस से एच बाई थ्री होती है, तो मैं यहाँ लिख देता हूँ बेस से एच बाई थ्री होती है ये Centre of Mass इसका, ठीक है, ये याद रखना है आपको, ठीक है। सिलेंडर की अगर हम बात करें, देखो सिलेंडर की शेप आपको पता ही है कैसी होती है, ये सी दिखाई दे रही है ना इधर, ठीक है, ये सिलेंडर की शेप होती है, इसका एक्सिस क्या होगा इसके इस तरीके से, तो इसके एक्सिस का ये मिड पॉइंट जो होगा ये इसका Centre of Mass होगा, तो mid point of the axis ये है, क्लियर है। अब सॉलिड कोन की बात करें, अब हम होलो कोन की बात करें, देखो कोन तो आपको पता ही है कैसा होता है, इस शेप में होता है ये, ठीक है, ये है। अब सॉलिड कोन है कि ये पूरा फिल्ड अप है, मान लो ये पूरा आइसक्रीम से फिल्ड अप है, इस तरीके से मान लो पूरा फिल्ड अप है, तब क्या होगा इसका Centre of Mass, ये आपको पता है, इसमें ये इसकी रेडियस होती है और ये क्या होती है, इसकी हाइट होती है। तो बेस से, बेस से ये होता है आपके पास एच बाई फोर पे, base H by four from base, base से एच बाई फोर, समझ रहे हो, बेस से कितना एच बाई फोर जो होता है वो Centre of Mass होगा सॉलिड कोन के अंदर। क्या इतनी बात क्लियर है या नहीं है बताओ। और वैसे भी आप सोचो, देखो अगर हम यहाँ पर ये बनाएं इस तरीके से, ये आपका क्या है सॉलिड है, तो खुद सोचो आप, ये इसकी हाइट है, ठीक है, एच बाई टू यहाँ होगा और एच बाई फोर कहाँ होगा, इस साइड होगा। तो जब आप देखो ये पूरा फील्ड अप है तो ये चीज़ ज़्यादा ज़्यादा जगह है ना यहाँ पर, यहाँ ज़्यादा मास होगा तो ज़्यादा मास की तरफ Centre of Mass शिफ्ट हुआ हुआ है, समझ पा रहे हो बात को, ठीक है। तो ये है हमारा सॉलिड के लिए। अगर होलो कोन हो, होलो कोन क्या हो, कोन तो है लेकिन ये खाली है, भरा नहीं हुआ, तब क्या होगा इसका, ये इसकी हाइट है, ठीक है, तो बेस से एच बाई थ्री पे, बेस से एच बाई थ्री पे इसका Centre of Mass होगा। क्या इतनी बात क्लियर है, याद रहेंगी ये सब चीज़ें, ठीक है। बात कर लेते हैं सेमी सर्कुलर डिस्क की। अब देखो मेन क्या है, ये तो हमने बोला कि सर्कुलर डिस्क है, इनका तो ज्योमेट्रिक सेंटर होगा, लेकिन याद क्या रखना है, जैसे सेमी सर्कुलर डिस्क है, अब सेमी सर्कुलर डिस्क क्या है, ये डिस्क थी जैसे, अब ये यहाँ से आधी है, ठीक है, इस तरीके से है सेमी सर्कुलर।
क्लियर है। इसका कहाँ होगा सेंटर ऑफ मास, तो इसका सेंटर ऑफ मास कहाँ होगा उसके लिए आपको याद रखना पड़ेगा four R by three pi पे, फोर आर। अब देखो कैसे, ये पूरी डिस्क है, ठीक है, हमें पता है यहाँ से यहाँ कितना होता है, पूरा आर होता है, तो ये four R by three pi पे क्या होगा इसका, कहीं पर जो है सेंटर ऑफ मास होगा। क्लियर है इतनी बात बताओ। बात करते हैं सॉलिड हेमिस्फीयर की। अब देखो स्फीयर का भी तो हमें पता चल गया था कि सेंटर पे ही होगा, बिल्कुल ये तो ज्योमेट्रिक सेंटर जो होगा वो होगा, ठीक है। बात करते हैं सॉलिड हेमिस्फीयर की। अब हेमिस्फीयर है, स्फीयर कैसे है देखो इस तरीके से है, ठीक है, और हेमिस्फीयर है तो हेमिस्फीयर ऐसे बन रहा है ये, ठीक है, और सॉलिड है तो अंदर पूरा पूरा का पूरा क्या है, फिल्ड अप है, ठीक है। तो इसके लिए इसका सेंटर ऑफ मास कहाँ होगा, वो होगा आपके पास थ्री आर बाई एट पे होगा। देखो कैसे यहाँ पर बना देते हैं, देखो यहाँ से ये सेंटर, मान लो ये इसका पूरे जो नीचे सर्कल होता है इसका सेंटर, यहाँ से ये भी आपको पता है आर होता है, तो इस आर से क्या है ये थ्री आर बाई एट करेंगे तो वहाँ पर जो पॉइंट होगा वो उसका सेंटर ऑफ मास होगा। कौन सा है ये, लेकिन ये सॉलिड हेमिस्फीयर की बात हो रही है, ठीक है। जब हम बात करते हैं होलो हेमिस्फीयर की, होलो में क्या होगा, होलो में है बिल्कुल ही मतलब कि क्या है, होलो में क्या है ये खाली है अंदर से, ठीक है, जैसे एक बाउल हो गया ना, खाली है वो इस तरीके से। तो उसका अब ये भी जो दूरी है ना सब बेस से हमने बताई है, ठीक है, इसकी भी क्या होगी, बेस से कितनी होगी वो आर बाई टू, यानी कि बिल्कुल इसके मिड में, ये आर एट पूरा का पूरा इसके मिड में आर बाई टू पे होगा सेंटर ऑफ मास हेमिस्फीयर का। क्लियर है इतनी बात बताओ। सेमी सर्कुलर रिंग की बात करते हैं। अब देखो सेमी सर्कुलर रिंग, अब देखो रिंग क्या था हमारे पास, रिंग था सिंपल एक सर्कल, ठीक है, उसका सेंटर तो हमें पता था। लेकिन जब बात करें हम semi circular, semi circular ring कैसी होगी जल्दी से बताओ जरा। देखो ये पूरी रिंग है, इसका हाफ कर दिया तो ये बचा, ठीक है ना, ये सेमी सर्कुलर रिंग है। इसके लिए क्या होगा आपके पास टू आर बाय पाई, ये याद रखना है आपको, बताओ याद रहेगा, क्योंकि इसमें भी देखो ना, अगर ये यहाँ से इसका ये आर है, ठीक है, तो टू आर बाई पाई की जो पॉइंट होगा उस पर क्या होगा, सेंटर ऑफ मास होगा सेमी सर्कुलर रिंग का। क्या इतनी बात क्लियर है या नहीं है बताओ। अब ये सब जो बातें हैं ना नॉर्मल वाली तो आपको पता ही रहेगी, जो मैट्रिक सेंटर वाली कहानी है, जो ये वाली कहानी है ना, जो ये सब वैल्यूज़ हैं ये कैसे याद रहने वाली हैं आपको। देखो उसके लिए एक ट्रिक आपको क्या सीखनी है यहाँ पर मैं बता देता हूँ। यहाँ देखो, देखो इसको ऐसे लिखना है, ट्रिक है ये आपकी इसको याद रखने की, सिनेमा टाइम ऋतिक रोशन सनी देओल, इस तरीके से, ठीक है। फिर आप इसमें ऐसे करो, देखो जैसे यहाँ ये इस तरीके से लगा दिया हमने। अब ये लास्ट के तीन है ना, इसको लिखो टू थ्री फोर और यहाँ लिखो आप फोर थ्री टू। क्या इतनी बात क्लियर है या नहीं है बताओ। अब इसमें आपको याद क्या रखनी है, यहाँ इसके नीचे जो वैल्यू रखोगे ना वो याद रखनी है। वो क्या रखनी है, पाई एट थ्री पाई।
क्लियर है इतनी बात या नहीं बताओ, ठीक है, कोई दिक्कत इसमें? अब देखो ये डी से क्या है, डिस्क, और हम सेमी की बात कर रहे हैं, फुल डिस्क की बात नहीं कर रहे, वो तो हमें पता है ज्योमेट्रिक सेंटर ही होता है, ठीक है। डी है तो मतलब क्या है, सेमी डिस्क है, ये सेमी सर्कुलर डिस्क है, और डिस्क में क्या आती है, रेडियस आती है, रेडियस आती है ना, तो हम यहाँ क्या लगा देंगे, आर लगा देंगे। क्या इतनी बात क्लियर है या नहीं है बताओ, कोई दिक्कत इसमें? उसके बाद देखो जरा हमारे पास ये कहानी आती है, ये किसकी आती है जल्दी से बताओ, हेमिस्फीयर की, मतलब एस से क्या याद रखना है, स्फीयर, जैसे डी से डिस्क, लेकिन सेमी की बात हो रही है, एस से स्फीयर, और ये क्या है हमारे पास, हेमिस्फीयर की बात है, क्योंकि इस पूरे स्फीयर का तो ज्योमेट्रिक सेंटर ही होगा, लेकिन हम यहाँ किसकी बात कर रहे हैं, जो ये वैल्यूज हैं इनको याद रखने का तरीका है। डिस्क में भी कौन सी, सेमी डिस्क, एस मतलब स्फीयर लेकिन हेमिस्फीयर, हेमिस्फीयर में भी आर आता है तो रेडियस आर वाला ये वाला आ जाएगा, ये याद रहेगा आपको। क्लियर है इतनी बात। उसके बाद क्या आती है हमारे पास, ये वाला आर, आर से हम क्या बोलेंगे, रिंग, लेकिन कौन सी रिंग, सेमी रिंग, समझ लो ये सब बातें याद है क्योंकि ये सेमी की बात हो रही है, नॉर्मल वाले में तो आपको पता ही है सेंटर कहाँ बनेगा, समझ रहे हो। ये वो वाली वैल्यूज़ हैं जिनका सेमी की बात हो रही है जिसमें, या हेमिस्फीयर की बात हो रही है, वो सब बातें हैं, ठीक है। तो हमारे पास ये क्या है, आर से क्या है, रिंग है, और कौन सी रिंग है ये आपके पास जल्दी से बताओ, सेमी रिंग है, तो यहाँ रिंग में भी आर आता है तो आर लगा दिया हमने, कोई इसमें दिक्कत बताओ। उसके बाद आता है एच, एच से क्या है, एच से क्या होगा सोचो जरा, याद रखना है इससे होलो, ठीक है, एच से याद रखना है होलो, होलो हेमिस्फीयर, समझ रहे हो, एच से क्या है, होलो हेमिस्फीयर, तो इसमें क्या लगा देना, स्फीयर है तो इसमें भी आर आता है तो आर बाई टू हो गया, ठीक है, सेंटर ऑफ मास, तरीका देख लो कितना सही है, ठीक है। ट्रायंगुलर लैमिना, ट्रायंगुलर लैमिना मतलब एक ट्रायंगल की बात हो रही है, जैसे ट्रायंगुलर प्लेट है तो उसका मैंने आपको बताया था कितना होता है, एच बाई थ्री, और ट्रायंगल में आपको बताया आर तो आता नहीं, एच ही आती है, हाइट ऑफ द ट्रायंगल आती है, तो यहाँ पर एच आ जाएगा। क्लियर है। सी का मतलब क्या है, कोन है, और कौन सा कोन है ये आपका, सॉलिड कोन है, तो कोन में भी हम हाइट लेते हैं इस तरीके से, वैसे तो आर भी होता है इसमें, लेकिन हम हाइट की बात करते हैं तो ये एच आ जाएगा, तो ये सॉलिड कोन के लिए याद रखना है आपने, एच लगा देना है। तो ये वैल्यूज इस तरीके से आप याद कर सकते हो इन सब की। क्लियर बताओ, सिंपल है याद रखना तो। तो इन सब की derrivation नहीं है हमारे पास, ठीक है, ड्राइव भी कर सकते हैं हम इन सबको, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन हमारे सिलेबस में सिर्फ एक के लिए था, वो क्या था, यूनिफॉर्म थिन रोड के लिए था, वो हमने कर दिया ड्राइव यहाँ पर, बाकी सब आप ये वैल्यूज़ याद रख सकते हो। क्या इतनी बात क्लियर है या नहीं है बताओ, आया समझ में centre of mass of a rigid body? बिल्कुल सिंपल है, कर लोगे इसको? Okay, thank you.